नमस्कार ज्यारतियों Study 29 Academy के एक और ने वीडियो में आप सभी का स्वागत है आजम कक्सा आठ की इंदी की कारिय पुस्तिका का कारिय पत्रक 38 साल करेंगा तो इससे कारिय पत्रक को समझने के लिए वीडियो को सुरू से लेकियां तक देखें और अपना कोई सुजा हो तो comment box में जरूर लिखें सबसे पहले हम देख लेता है इसमें हमें कौन सी दक्स था राप्त करने है तो गद्यांस पद्यांस को पढ़ कर समझ के साथ प्रशनों के उत्र दे पाना तो यहां पर हमें एक पद्यांस देर का उसको पढ़ना है और समझ के साथ प्रशनों के उत्र देने हैं तो निमलिकित पद्यांस को द्यान पूरो पढ़ गर प्रशनों के उत्र लिखें पूरते निकसी रगवीर वदो धरी धीर दई मग में डग दूए तो यहां पर तुलसिदाजी के रहे हैं कि देने वाले सीताजी आयोधिया नगर से पूरते यनि आयोधिया नगर से निकल कर धरी धीर दई यानि धीर धारण करके मारग में दो डग यानि पग कदम चली चलकी बरी भालकनी जलकी हैं जैसे ही दो कदम चलते हैं उनके माते परपसिने की बुंदे चलक आती पुट सूकी गए मदूरा धर्वे और उनके दोनों मदूर होट एकदम सूक गए हैं फिर ही भूजती हैं चलनों अब केती के परण कुटी करी हो कित हैं फिर वे अपने पती राम से पूछती है कि अभी और कितना चलना पड़ेगा चलनों अब केती के और कितना चलना है तब रहने के लिए तता रहने के लिए गासपतों की कुटिया कहां बन रही पर्ण कुटिया नि कास्पू से बनी कुटिया या जोंपडी वो कहां बनाई जारी कितिया नि कहां तीय की लखी आतुरता पिय की अंखिया अती चारू चली जल चुए उस समय पतनी सीता की ये व्याकुलता आतुरता या व्याकुलता देख पिय पीय यानि प्रिय है श्री राम की सुन्धर अंखिया की अंखिया अती चारू चली जलगल यानि सिर्राम की सुन्धर आखों में जल खत आंशु बैने लगें तो इस पढ़ीया स्कादार पर हमें प्रस Edition के उतर death इसकी जो बासा है वो ब्रजबासा है ब्रजबासा हिंदी दूसरा प्रसन निमल की सब्दों के मानक रूप लिखे यहां पुर में कुछ सब्देर के उनकी मानक रूप यानि उनकी अर्थ लिखने हैं निकसी निकसी यानि निकले परनकुटी परनकुटी यानि पतों से निर् पित जौंपडी मग मग यानि मार गया रास्ता तीय यानि पत्नी सूखी यानि सूखना के होट सूख गये करी हो करी हो यानि बनाना सिता जी राम से पूछते हैं कि जौंपडी कहां बनाने जा रहे हो तो करी हो किता है परनकुटी करी हो किते हैं परनकुटी कहां बना रहे हो बूजती यानि पूछना पिये यानि प्रिये या पती इस प्रकार इनके मानक रूप हो जाएंगे या अर्थ लिख देंगे तीसरा प्रसन सीता का धेर्य कब तूट गया तो वन के रास्ते में दो कदम चलते ही सीता का धेर्य तूट गया क्योंकि उनको पेदल चलने काया कभी अभ्यास था है यह नहीं चोटह परसन मदुराधर सब्ध का संधी विचेद करकी लिखिए मदुराधर का संधी विचेद हो जायेगा मदुराधर बराबर मधुर पनस अधर अधर यानि होट मधुर मधुर होट पांचवाँ परसन राम सीता वन में क्यों जा रहे थे चवदा वर्स का वनवास काटने राम सीता वन में जा रहे थे तो राम को चवदा वर्स का वनवास दिया गया था उसे काटने के लिए वन में जा रहे थे परसन उपरियुक्त पद्यांस के आदार पर बताईए कि सीता को अत्यादी ठकान क्यों हो रही थी इसका उत्तर हो जाएगा सीता जी को पेदल चलने का जराब भी अभ्यास नहीं था वेकोमल सरीर की थी इसलिए जल्दी ही ठक गई तो सीता जी के ठकने का करणा था कि वो वन वीडियो की लगाओ तो इसको लाइक करें और अपने दोस्तों में सेर करें चैनल पर पहली बार रहें तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन भी दबादें ताकि आने वाले वीडियो के नोटिपिकेशन आपको समय पर मिल सकें वीडियो को पूरा देखने के आपका बहुत बहुत धन्यवाद